हाय, आज के इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे Relative Valuation. इस पर्टिकुलर वीडियो में हम समझेंगे सारे बेसिक्स जो आपको हेल्प करेंगे नेक्स्ट सेशन में प्रॉपर एक Relative Valuation मॉडल बनाने में। तो hi, this is Parth Verma and welcome to the Valuation School. बिना किसी देरी के फटाफट स्टार्ट करते हैं। और सुनो, अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा है, आपको पता है क्वालिटी बेजोड़ होने वाली है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो बिना किसी देरी के, ठीक है। चलो शुरू करते हैं फटाफट। हाँ जी, तो आज के पर्टिकुलर सेशन में यार अपन है ना रिलेटिव प्राइसिंग के ऊपर बात करेंगे, ठीक है। रिलेटिव प्राइसिंग के ऊपर बात करेंगे। सेशन स्लो ही होगा, मैं आराम से पढ़ाऊँगा, मैं पूरी जान लगा के पढ़ाऊँगा। आप लोग बस बैठ के आराम से सुनो। आपको वन एक्स करना है, टू एक्स करना है, फाइव एक्स करना है, टेन एक्स करना है, जितने एक्स करना है करो, मैं आराम से चलूँगा भाई, सिंपल सा लॉजिक है, ठीक है ना। प्लीज़ अंडरस्टैंड क्या होने वाला है, कैसे होने वाला है, ये समझना, ठीक है। रिलेटिव प्राइसिंग में अगर आप बात करते हो तो रिलेटिव प्राइसिंग जो है यूजुअली दो तीन कंपोनेंट्स इसमें निकल के आ सकते हैं, दो ही रखते हैं अभी हाल फिलहाल के लिए। एक होता है आपका कॉम्पेरेबल कंपनीज, ठीक है, और एक होता है आपका कंपेरेबल ट्रांजैक्शंस। एक मिनट के लिए यार पहले लॉजिक समझ लेना। हमने डीसीएफ मॉडलिंग को थोड़ा टच अपॉन करा है, ठीक है। रिलेटिव प्राइसिंग करने की रिक्वायरमेंट क्यों पड़ रही है वो समझना। फॉर एग्जाम्पल मान लो आप जिस बिल्डिंग में रहते हो, जिस फ्लैट में रहते हो, जिस लोकेलिटी में रहते हो, आपको अपना घर सेल करना है। तो जब आपको अपना घर सेल करना है तो सबसे पहली चीज़ जो आप करते हो, या आपको किसी पर्टिकुलर लोकेलिटी में हाउस परचेस करना है, तो सबसे पहली चीज़ जो आप करते हो, आप ये करते हो कि आप ये देखते हो कि रिसेंटली नियर बाय लोकेशन में सिमिलर हाउस कितने में बिका है। आप क्या करते हो, आप रिलेटिव बेसिस पे कि ये इतने में बिका है तो मेरा तो इतने में बिक ही जाएगा, आप अपने घर का वैल्यू निकालने का कोशिश करते हो, ठीक है। यूजुअली मैंने इसको Relative Valuation, आप देखोगे थंबनेल में लिखा होगा, बट यहां पर मैं रिलेटिव प्राइसिंग वर्ड यूज कर रहा हूं। उसका रीजन ये है कि आप यहां पर वैल्यूएशन नहीं कर रहे हो, आप दूसरों के मुकाबले मेरी कंपनी की क्या प्राइस है, आप उस प्राइसिंग को निकालने की कोशिश कर रहे हो। You are not valuing the company, you are pricing the company by what means, by the basis of how other companies are priced in the market, ठीक है। इसके दो तरीके होते हैं, मैं बहुत बेसिक से अभी स्टार्ट कर रहा हूं, एकदम बेसिक से चलूंगा। First is comparable companies. Comparable companies मतलब मेरे जैसी, मेरी कंपनी जैसी सिमिलर दूसरी कंपनीज जो मार्केट में अवेलेबल है।
ठीक है, जो मार्केट में ट्रेड कर रही हैं वो किस प्राइस पे ट्रेड कर रही हैं, उसके बेसिस पे मैं कुछ उसमें गणित लगाऊंगा और मैं मेरी कंपनी का प्राइसिंग निकालूंगा, ठीक है, कि अच्छा ये सब इतने पे ट्रेड कर रही हैं तो मेरी कंपनी को तो इतने पे ट्रेड होना ही चाहिए था। दूसरा जो कंसेप्ट होता है, so this is number one. The second concept is comparable transaction. In comparable transaction approach what will I do? मैं देखूंगा कि जैसी कंपनी मेरी है ना, वैसी कंपनी प्रीवियसली कितने रुपए में बिक गई है, किस वैल्यू पे उसको खरीदा गया है। मतलब प्रीवियसली जो ट्रांजैक्शन हुआ है, जो मर्जर्स और एक्विजिशन का ट्रांजैक्शन हुआ है, उस ट्रांजैक्शन में मेरे जैसी कंपनी सेलर होना चाहिए, बायर नहीं, सेलर होना चाहिए, और वो कितने में बिकी है, ठीक है। ऐसे चार पांच ट्रांजैक्शंस का मैं एनालिसिस करूंगा एंड जब वो मेरे को एनालिसिस मिल जाएगा at that point of time, आ, मैं मेरी कंपनी की वैल्यू निकालने की कोशिश करूंगा। एक दिमाग में एक डाउट आया होगा कि जब हमारे पास डीसीएफ ऑलरेडी अवेलेबल है, ठीक है, when we have the DCF available then what is the need of relative pricing. तो रिलेटिव प्राइसिंग क्यों, मैं उसका कारण बताता हूं आपको। रिलेटिव प्राइसिंग मेथडोलॉजी से आप हर उस असेट को वैल्यू कर सकते हो जो कैश जनरेटिंग नहीं है। डीसीएफ से आप सिर्फ उन्हीं असेट को वैल्यू कर सकते हो जो कैश जनरेटिंग है। That is number one reason. आप चाहो तो आप इसके नोट्स बनाओ, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। आप एक काम करो, एक, एक टास्क देता हूँ, लगे तो वापस पुराना देखना। Normal A four size paper के ऊपर इसके नोट्स बनाओ, ठीक है, ये होमवर्क ले लो आप मेरी तरफ से। Normal A four size paper पे इस सेक्शन के नोट्स बनाओ, उसको गूगल ड्राइव में डालो, लिंक को सबके साथ शेयर विथ ऑल करो और वो लिंक को है ना यहाँ पर पेस्ट करना, ठीक है, लिंक को आप यहाँ पर पेस्ट करना। जिसके भी नोट सबसे क्रिस्प लगेंगे ना उससे मैं पर्सनली कॉन्टैक्ट करूँगा, बिलीव मी, ठीक है। Now please understand, please understand, number one, relative pricing can be used for asset that is not cash generating, जो कैश जनरेटिंग नहीं है। जैसे क्या सर, जैसे पेंटिंग, मोनालिसा की पेंटिंग है, मैं मोनालिसा की पेंटिंग का डीसीएफ कर सकता हूँ? बिल्कुल भी नहीं कर सकते हो, समझ रहे हो आप। समझो कोई आर्ग्यू कर सकता है कि सर मोनालिसा की पेंटिंग को देखने के लिए एक हज़ार लोग रोज आते हैं, हर आदमी सौ रुपये का टिकट देता है तो दस हज़ार रुपये की, समझ रहे हो, that is not, you can not define the value of Mona Lisa, because Mona Lisa अगर आपको मैं बोलूंगा कि आप दस करोड़ में लोगे क्या, ठीक है, it is worthless for you. But वही सेम चीज़ अगर मैं मुकेश अंबानी को बोलूँगा कि आप दस करोड़ में मोनालिसा खरीदोगे क्या, वो बोलेगा हाँ खरीदेंगे, एंटीलिया में और चार चांद लग जाएंगे, ठीक है, आई शो इट ऑफ। तो उसका value differs relatively from person to person. तू, मैं और तू मेरे घर में मोनालिसा लगा देंगे, लोग आके बोलेंगे अच्छा डुप्लीकेट बनाया है, right, but same is not. और वो अंबानी डुप्लीकेट भी लगाएगा तो बोलेगा कि नहीं यार, what a original piece, masterpiece, right. So एक तो ये चीज़ है।
सर ऐसी दूसरी कौन सी असेट्स हैं जो कैश जनरेटिंग नहीं होती है, जिनका रिलेटिव प्राइसिंग निकाला जा सकता है? क्रिप्टो करेंसी ले लो, बहुत सारी असेट्स हैं। कोई भी ऐसी एसेट जहां पर कैश जनरेटिंग कैपेबिलिटी नहीं है उस असेट में, उसको अगर प्राइस करना है तो रिलेटिव प्राइसिंग से होगा। सेकंड, डीसीएफ जो होता है ना, डीसीएफ जो होता है ना, that is 100% based on number crunching. ये जो मैं सेशन ले रहा हूं ना, ये मैं एक्चुअल सेशन ले रहा हूं, जैसा सेशन मैं मेरे इलीट मेंटीज के साथ लेता हूं, मैं इतने ही धीरे इतने ही आराम से लेता हूं। I am notoriously famous for very long sessions, ठीक है। आप कोशिश करना, आपको 100% समझ में आएगा। डीसीएफ में सर 100% नंबर क्रंचिंग होती है, नंबर क्रंचिंग होती है तो हाँ ठीक है, अच्छी बात है। तो क्या रिलेटिव प्राइसिंग में नहीं होती है? रिलेटिव प्राइसिंग में भी होती है, बट डीसीएफ एक चीज में पीछे रह जाता है। वो कौन सी चीज है जिसमें डीसीएफ पीछे रह जाता है? ठीक है, that is to incorporate the market mood. Sir DCF market mood को इनकॉर्पोरेट नहीं करता, वो चीज़ मेरे को रिलेटिव प्राइसिंग से मिल जाती है। रिलेटिव प्राइसिंग से मिल जाती है मतलब कैसे? अगर आज मैं एक एआई कंपनी, एक यूएस की, कोई इंडिया में तो अनफॉर्चुनेटली कोई एआई कंपनी लिस्टेड नहीं है, ठीक है, जो कोर डीप टेक में, लेकिन अगर मैं आज एक एआई कंपनी का वैल्यूएशन कर रहा हूँ तो डेफिनेटली हाई चांसेस है कि आज के टाइम वो लॉस मेकिंग कंपनी होगी। कोई प्रॉब्लम नहीं, एक अच्छी स्टोरी बना सकते हो आप, फ्यूचर में अच्छी ग्रोथ देके डीसीएफ से एक वैल्यू निकल जाएगी। लेकिन अगर आप देखोगे तो उसका वैल्यूएशन थ्रू डीसीएफ आज कम आएगा और आएगा ही आएगा। लेकिन आप दूसरे एआई स्टॉक्स के साथ अगर उसकी कंपैरिजन करते हो तो there is a good chance that you know it will come at par. आपका रिलेटिव कंपैरिजन होगा यार कि बाकी सारी एआई कंपनीज कितना कर रही हैं, उसके हिसाब से मेरा कितना है, ठीक है। तो डीसीएफ मार्केट मूड को केटर कभी नहीं कर पाता है। तीसरा, थर्ड थिंग जो डीसीएफ के साथ इशू आता है, वो इशू आता है कॉम्प्लेक्सिटी। डीसीएफ में इतना ज्यादा है समझने के लिए, इतना कुछ है समझने के लिए कि आप परेशान हो जाओगे उसको पढ़ पढ़ के। मतलब I am into this particular field for 5-7 years and still I am learning new every day when it comes to DCF, ठीक है। उसके वनस्पत, उसके अल्टरनेटिवली, नॉट वनस्पत, उसके अल्टरनेटिवली रिलेटिव प्राइसिंग में अगर आप देखोगे ना ब्रो, तो relative pricing it's very easy, it's very quick, ठीक है। तो चलो फटाफट स्टार्ट करते हैं, ठीक है, बिना किसी देरी के जल्दी से स्टार्ट करते हैं। हम जो हमारी सीरीज में सीखने वाले हैं वो हम सीखेंगे comparable companies, comparable companies approach, ठीक है। कंपेरेबल कंपनीज अप्रोच को भी मैं दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकता हूं। एक होगा मेरा मल्टीपल मेथड और एक होगा मेरा रिग्रेशन अप्रोच। ओके, हम जो कवर करने वाले हैं, हम करेंगे मल्टीपल मेथड को कवर। ठीक है, तो चलो फटाफट स्टार्ट करते हैं। मैं पहले आपको इसका एक ले ओवर दे रहा हूँ इस पर्टिकुलर सेशन में, और अगले सेशन में हम सीधे मॉडलिंग से स्टार्ट करेंगे। ठीक है, और ये समझना बहुत ज़रूरी, नहीं तो अगले सेशन में आप फिर गच्चा खाओगे, पक्की बात है। ठीक है, चलो, इसको मार्केट टर्म्स में कंपेरेबल कॉम्स भी बोला जाता है, इसको मार्केट टर्म्स में कंपेरेबल कॉम्स भी बोला जाता है। ठीक है, नाउ प्लीज अंडरस्टैंड, एक चीज समझिए और अच्छे से समझिए। कंपेरेबल कंपनी में मैं तीन या चार टास्क करूँगा। ठीक है, मैं एक एक करके आपको टास्क का ओवरव्यू दे रहा हूँ। Task one, my task one be identify comparable universe, ये मेरा पहला टास्क है। अब आइडेंटिफाई कंपेरेबल यूनिवर्स का मतलब क्या है? मुझे सबसे पहला काम जो करना है वो करना है मेरे टारगेट को स्टडी करनी है। टारगेट को स्टडी करने का क्या मतलब है? जिस कंपनी का मैं वैल्यू कर रहा हूं ना, उसके बिजनेस का इन एंड आउट मेरे को पता होना चाहिए कि वो बिजनेस क्या है, वो बिजनेस कैसे काम करता है, वो बिजनेस क्यों काम कर रहा है, उसके क्या वर्टिकल्स हैं, क्या प्रोडक्ट्स हैं, क्या सर्विसेज हैं। मेरे को बिजनेस का एक ब्रॉडर आउटलाइन मेरे दिमाग में कंफर्म होना चाहिए। ठीक है, एक बार जब वो चीज़ हुई उसके बाद मैं इस टास्क पे जाता हूं, which is identifying the comparable universe. इसमें एक चीज ध्यान रखना, इसमें है ना, it should be, it should be comparable plus similar, दोनों कंडीशन मीट होनी चाहिए। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप मान लो आप मारिको का Valuation कर रहे हो, रिलेटिव प्राइसिंग से मारिको का Valuation कर रहे हो, मारिको का Valuation कर रहे हो। आपने देखा कि यार मारिको का मेन बिजनेस क्या है। वैसे तो मारिको बहुत सारे बिजनेस में आपको पता होगा, जो सफोला कंपनी है वो भी मारिको की, तो मारिको एडिबल ऑयल में भी है, मारिको ओट्स में सबसे बड़ा मार्केट प्लेयर है आज के टाइम मार्केट में। ठीक है, बट मुझे पता है कि जो मारिको है, ठीक है, मारिको सबसे ज़्यादा प्रोमिनेंटली जाना जाता है पैराशूट हेयर ऑयल के लिए। तो मैं कोशिश करूंगा कि मैं ऐसी कंपनीज को आइडेंटिफाई करूं जो पैराशूट, जो हेयर ऑयल बनाती हैं, whether it is a coconut oil और नॉट, डज नॉट मैटर। ठीक है, तो आपने क्या करा, आपने चार पांच कंपनीज, दो तीन कंपनीज आपने ढूंढ के निकाली। एक आपने डाबर निकाला, ठीक है, दूसरा आपने मान लो पीएनजी निकाला, ठीक है, तीसरा आपने एक और कोई कंपनी ले लो, अपन कुछ भी ले लें, पीएमजी भी एफएमसीजी, ये भी एफएमसीजी, इसलिए मैंने ले लिया। और एक आपने निकाला चिंटू एक आपने निकाला चिंटू केश तेल, ये तीन कंपनी निकाली आपने, ठीक है, चिंटू केश तेल लिमिटेड। क्या ये तीनों कंपनीज, अरे यार मेरे को पता है वो बाद में तुम दिक्कत ही दोगे, इमामी ले लो, क्लिक कर गया मेरे को अभी, केश किंग है ना, इमामी का ब्रांड है, इमामी ले लो, ठीक है। ये तीनों कंपनीज क्या सिमिलर है, क्या सेम बिजनेस के अंदर है? हाँ, ये तीनों कंपनीज सिमिलर है, ठीक है। ये जो तीनों कंपनीज हैं these are similar, similar to Marico, ये तीनों कंपनीज सिमिलर है, ठीक है। बट क्या ये तीनों कंपनीज कंपेरेबल है? आप सोच के देखो, क्या मारिको को आप डाबर के साथ कंपेयर कर सकते हो? हाँ कर सकते हैं, दोनों का बिजनेस ऑलमोस्ट सिमिलर है, scale of business is also same. क्या मारिको को आप इमामी के साथ कंपेयर कर सकते हो? बिल्कुल कर सकते हैं सर, क्योंकि दोनों का scale of business is same, दोनों सेम बिजनेस में। क्या मारिको को आप चिंटू केश तेल प्राइवेट लिमिटेड या लिमिटेड के साथ कंपेयर कर सकते हो? Sorry for the name but वही याद आया, चिंटू केश तेल, ठीक है। नहीं, मैं नहीं कर सकता, even though they are in the similar business but they are not comparable, ठीक है। आप मेरे को एक बात बताओ, एक और कंपनी ले लो, मान लो, जस्ट अ मिनट, एक और कंपनी ले लो, मैं आपको इसका एक डिफरेंट एंगल देने की कोशिश करता हूं। एक और कंपनी ले लो, कंपनी का नाम है, हाइपोथेटिकल कंपनी ले रहा हूं, Susan limited, Susan oil, Susan hair oil, USA का कंपनी है, यूएसए में मार्केट लीडर है, ठीक है। तो क्या सूजन हेयर ऑयल भी सिमिलर बिजनेस में है? बिल्कुल यस, बट क्या वो कंपेरेबल है? बिल्कुल नहीं। क्यों? क्योंकि सर मारिको इंडस्ट्रीज जो है वो इमर्जिंग मार्केट में ऑपरेट करती है। आप मारिको का बिजनेस देखोगे इंडिया में, बांग्लादेश में, वियतनाम में, फिलीपींस में, ठीक है, but it is not operating in a developed market. और सूजन हेयर ऑयल जो है उसका ग्रॉस मार्जिन अलग होगा, उसका कंज्यूमर बिहेवियर अलग होगा, कंज्यूमर कंजम्पशन अलग होगा। Why? Only and only because it is trading in a developed market and not in a emerging market. I hope यहां तक सबको क्लियर होगा। सर अगर ऐसा हो जाए मेरे साथ कि मैं जो कंपनी रिलेटिव प्राइसिंग से वैल्यू कर रहा हूं, ठीक है, उस कंपनी का कोई कंपेरेबल मिला ही नहीं मेरे को इंडिया में, कोई इंडियन कंपेरेबल मिल ही नहीं रहा है, तो सेकेंड स्टेज में आप क्या करोगे पता है? आप अपने यूनिवर्स को एक्सपैंड करोगे। यूनिवर्स को जब एक्सपैंड करोगे तो यूनिवर्स को एक्सपैंड करके you will go to emerging markets across the world कि अच्छा बांग्लादेश में कोई दूसरी मिली क्या, फिलीपींस में मिली क्या, ब्राजील में मिली क्या, मेक्सिको में मिली क्या, ठीक है, अक्रॉस द वर्ल्ड। सर मेरी कंपनी इतनी यूनिक है कि साला वो इमर्जिंग मार्केट्स में भी नहीं मिल रही है, अब मैं क्या करूँ? फिर अब तेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है। अब अगर तेरे को कंपेरेबल कंपनीज के थ्रू वैल्यू करना है, प्राइस करना है अपनी कंपनी को, तो अब भाई फिर तू फर्दर एक्सपैंड कर और फिर तू ग्लोबल लेवल पे जा। बट ग्लोबल लेवल पे जाना should be the last priority. Sir क्या आप ऐसी कोई कंपनी का एग्जाम्पल बता सकते हो जो इंडियन कंपनी है लेकिन उसके जैसी कंपेरेबल और सिमिलर कंपनी ना तो इंडिया में अवेलेबल है ना इमर्जिंग मार्केट्स में अवेलेबल है और सिर्फ और सिर्फ डेवलप्ड मार्केट्स में अवेलेबल है? H L, Hindustan Aeronautics Limited. कितने डेवलपिंग मार्केट्स हैं, कितने इमर्जिंग मार्केट्स हैं जो फाइटर प्लेन इन हाउस बना रहे हैं अपने पास? कोई भी नहीं है। Everyone is dependent on developed markets, right? They are either buying from France, they are either buying from Russia, they are either buying from US, either buying from Israel. These all are developed nations, ठीक है। तो अगर मैं एच ए एल से कंपेरेबल कंपनी ट्रांजेक्शन एच ए एल का करता हूँ तो मैं क्या करूँगा, मैं पहले ढूँढने की कोशिश करूँगा कि इंडिया में कुछ मिल रहा है, नहीं मिल रहा है, साइड हट, ठीक है। मैं ढूँढने की कोशिश करूँगा कि अच्छा इंडिया में नहीं मिल रहा है, कोई बात नहीं, दूसरा जो इमर्जिंग कंट्रीज है उधर कुछ मिल रहा है, नहीं मिल रहा है, साइड हट। तीसरे में आ, डेवलप्ड मार्केट्स है, डेवलप्ड मार्केट्स के अंदर कुछ मिल रहा है, हाँ बहुत कुछ मिल रहा है, आ जा। That will be your comparable universe, ठीक है। टास्क नंबर टू, ठीक है, task number two, you will look for a common comparable factor. आप एक कॉमन कंपेरेबल फैक्टर की तलाश में जाओगे, ठीक है। अभी कॉमन कंपेरेबल फैक्टर मतलब क्या है, जैसे मान लो ये मेरे को सर ये चार कंपनीज मुझे मिली हैं जो बिल्कुल मेरे जैसी हैं, एकदम तगड़ी, बिल्कुल मेरे जैसी हैं, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा ना, इन चारों कंपनीज के अंदर कोई एक कॉमन पॉइंट तो आपको निकालना पड़ेगा बॉस। वो क्या हो सकता है सर, वो ईवी बाय एबिडा हो सकता है, ठीक है। वो क्या हो सकता है सर, वो ईवी बाय रेवेन्यू हो सकता है, ठीक है सर। वो क्या हो सकता है, वो प्राइस बाय अर्निंग्स भी हो सकता है, बट नॉट प्रेफरेबल, ठीक है, नॉट प्रेफरेबल। तो ये जो ईवी बाय एबिडा आपने निकाला है, ये जो निकाला है, ये जो निकाला है, ठीक है, ये आपके पास चारों पाँचों कंपनीज का अवेलेबल है, ठीक है, आपके पास चारों पाँचों कंपनीज का अवेलेबल है। ये ईवी बाय एबिडा का आप यहाँ पर लोगे मीडियन, एवरेज क्यों नहीं लेंगे, मीडियन क्यों लेंगे, ट्वेंटी फिफ्थ परसेंटाइल क्यों नहीं लेंगे, सेवेंटी फिफ्थ परसेंटाइल क्यों नहीं लेंगे, कल मॉडलिंग के सेशन में डिटेल में डिस्कशन करेंगे, ठीक है। जस्ट इन केस सर अगर कोई ईवी बाय एबिडा स्क्यूड आ जाता है तो क्या करना है, सब कुछ कल डिस्कस करेंगे, आज सिर्फ कंसेप्ट समझ लो। कल मतलब नेक्स्ट सेशन में डिस्कस करेंगे, संडे को आ जाएगा अभी, ठीक है, ऑलरेडी रिकॉर्डेड है, कोई टेंशन मत लो उसका, मतलब अभी करना हूँ इसके जस्ट बाद, ठीक है।
मेरा मीडियन निकला, ठीक है। मेरा मीडियन मान लो जो ईवी बाय एबिटडा आया है वो 4.5x आया है, एग्जाम्पल मान लो जो ईवी बाय रेवेन्यू आया है वो 6x आया है, और जो पीई रेशियो आया है, पी रेशियो से फॉर एग्जाम्पल 15x आया है, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा ना, अब टास्क 3 जो मेन टास्क है, प्राइस द टारगेट, टारगेट को प्राइस करो। टारगेट को प्राइस करने का क्या मतलब है, हम देखेंगे आवर एबिटडा, हमारा एबिटडा कितना है, तो our EBITDA is से फॉर एग्जाम्पल टू, 200 मिलियन, ठीक है। कंपेरेबल कंपनी का ईवी बाय एबिटडा कितना था, कॉम्स का ईवी बाय एबिटडा कितना था सर, ये 4.5x था, ठीक है, 4.5x ही था ना, तो 4.5x था, ठीक है। तो our enterprise value should be 200 into 4.5x, it is nothing but it is 900 million. ये तीन स्टेप्स हैं, आई होप आपको समझ में आया होगा। देखो एक मिनट में निकाला मैंने, ठीक है। सर ईवी बाय रेवेन्यू से भी कर सकता हूं मैं, कर सकते, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। से for example our revenue is से फॉर एग्जाम्पल 500 मिलियन, ठीक है। comps ईवी बाय रेवेन्यू कितना बोला था, 6x। सर अगर मैं ऐसा करता हूं तो आवर ईवी जो निकल के आ रहा है वो तो 500 इंटू 6 आ रहा है, 3000 हो गया। हाँ हो गया सर, ये तो 900 मिलियन और 3000 में तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है। हाँ है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो सर ये एक ही कंपनी है, वो एक तरीके से मैं वैल्यू निकालूंगा तो 900 आएगी, दूसरे तरीके से निकालूंगा तो 3000 आएगी। हाँ आएगी सर, ऐसा चलेगा? बिल्कुल चलेगा सर। ऐसे कैसे चलेगा, कल बात करते हैं उसके बारे में, ठीक है। यार एक सेकंड रुको, अगर आप अभी तक यहाँ पर हो, आप अभी तक यहाँ जुड़े हुए हो मुझसे, ठीक है, आप अभी तक, तो ये प्रूफ करता है कि you know you are the learner, ठीक है, and I want to share something with you, ठीक है, I want to talk to you. आप सभी को पता होगा ऑलमोस्ट कि हम लोगों ने इक्विटी रिसर्च का एक नया कोहर्ट स्टार्ट करा है, ठीक है, जो फर्स्ट कोहर्ट और इतना अच्छा रिस्पॉन्स आया उसके लिए बहुत बहुत thank you, thank you, thank you so much, ठीक है, that it got filled and we have to, we were forced to start another batch on the same time, ठीक है, ड्यूरिंग द सेम ड्यूरेशन। तो इफ़ यू रियली फील कि आपको इक्विटी रिसर्च की स्किल्स गेन करनी है, ठीक है, और वो एक चीज़ है जो आपको इंटरेस्ट करती है एंड हाँ आप भी वैसी शानदार रिपोर्ट्स बनाना चाहते हो, ठीक है, तो आप please consider joining that batch. उसका लिंक यहाँ मैं आई बटन में दिया हुआ है, इधर किधर, इधर आई बटन में दिया हुआ है, ठीक है, नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। जो सेशन लिया था, डिटेल्ड सेशन लिया है road map to equity research के ऊपर, वो सेशन का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल एक कोहर्ट बना के काम करेंगे, ठीक है, जहाँ पर एक दूसरे के साथ मिलके साथ में ग्रो करने की कोशिश करूँगा आपको। And don't worry, that will be the best utilization of your time. And sir, ये कोहर्ट के बाद क्या मेरे को सर्टिफिकेट मिलेगा? ना सिर्फ सर्टिफिकेट मिलेगा, I will give you three things. First is your certification, second is your letter of recommendation from my side, and third is the internship completion letter. But ये तीनों इमटीरियल है, मानो मेरी बात, कोई सर्टिफिकेट काम नहीं आता। जो रिपोर्ट्स आप बनाओगे ना, वो इतनी हाई क्वालिटी रिपोर्टिंग होगी, इतनी हाई क्वालिटी रिपोर्ट होगी, विजुअली अपीलिंग वाइज, कि ऐसा लगेगा किसी एमएनसी से रिपोर्ट पब्लिश हुई है। And believe me, that will be the biggest asset जो आप इस कोहर्ट से लेके जाओगे, ठीक है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो प्लीज़ कंसिडर ज्वाइनिंग। हम सेकेंड बैच ओपन कर चुके हैं। I'll be all yours for 45 days. It will six weeks program. आ, बाकी सारी डिटेल आपको मिल ही जाएगी उस पर्टिकुलर सेशन में, तो कोई प्रॉब्लम मत लेना, ठीक है। लिंक आई बटन में भी दे रखी है, लिंक नीचे भी दे रखी है, ज्वाइनिंग लिंक भी दे रखी है। अगर और डिटेल चाहिए कि प्रोग्राम क्या है कैसा नहीं है, तो एक सेशन लिया था road map of on equity research career, वो भी नीचे इसका लिंक दे रखा है। So please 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 consider joining that. यार बाकी आप सब लोग बहुत अमेजिंग हो, ठीक है। आप लोगों के कारण अभी रिसेंटली लिंक्डइन पे I have crossed 50,000 followers, and that is just because of you, and I am hoping to cross 50,000 followers on YouTube very very soon. आप लोगों का सपोर्ट चाहिए, आगे बढ़ते रहेंगे, आप भी सीखते रहो, आप भी बढ़ते रहो। अ, जल्द ही अनाउंस करता हूँ, अगर किसी नए शहर में जाता हूँ तो मीटअप के लिए अनाउंस करता हूँ, आप लोगों से फिजिकली मिलना है, ठीक है। आप लोगों से मिल के बातें करेंगे, समझेंगे एक दूसरे को, कैसे आप लोग काम करते हो, कैसे मैं काम करता हूँ, मैं मेरे पर्सनल स्टोरी शेयर करूँगा, कुछ हो सकता है कुछ हद तक मोटिवेट कर पाऊँ आपको। So yes, this is it. बाकी यार आप सब लोग बहुत अमेजिंग हो, बोलने की ज़रूरत नहीं है। You are the true learner and I hope मैं भी ठीक ठाक मेंटरिंग कर पा रहा हूँ आप लोगों की। अगर है तो नीचे तारीफ़ कर देना कमेंट में, तारीफ़ पढ़ना तो सबको ही अच्छा लगता है, मुझे तो ज़्यादा अच्छा लगता है, ठीक है। So yes, this is Parth Verma signing off. फिर से अंकुर warikoo का कॉपी कर दिया यार, क्या है। चलो, this is Parth Verma, bye bye.